रुवा देख रहलबानी बिहार के डिश्टो क्रांती के जनक न्यूज बिहार के यूटूब चैनल भारत लाइब टीवी आपको यह खबर निश्यत आश्चर में डाल देगी कि आखिर ऐसा क्यों हो गया जिससे नितेश्वी ने नितीज कुमार के हार का दावा कर दिया पर जैसे जैसे पन्ना पल्टता जाएगा सब कुछ साफ आइने के तरह आप अपनी आखों से देखेंगे भली भाती आप जानते हैं कि पिछले तीन चार महीने में भाजपा और नितीज कुमार के संबंधों में खटास देखने को मिल रही है ये सब लोग सबा चुनाओ के बाद से सुरू हो गया था जैसे ही परिणाम सामने आये भाजपा ने रंग बदल और नितीज कुमार को धीरे धीरे पीछे की पंक्ती में सरका दिया इस कहानी का पहला अध्याय मोधी पार्ट टू से नितीज का आउट होना है आपको यह पूरी खबर देखने के लिए खुद बखुद एसास हो जाएगा और आश्चरी भी होगा जब आप इस खबर को पूरा देखेंगे पहले पन्ने से आप रूबरू हुए इसके बाद के पन्ने से आप वाकिफ हैं अगले पन्ने को खुद नितीज कुमार ने पलटते हुए अपना इरादा साफ कर दिया था नितीज का अभेद किला माना जाने वाला बिहार और बिहार आते ही भाजबा पर जबर्दस्त पलटवार इस दास्तान के दूसरे पन्ने पर नितीज ने लिख डाला अपने मंत्री मंडल के विश्टार से भाजबा को दूर कर इरादा साफ कर दिया इसके बाद से तो हर पन्ना कई रंगों की रोशनाई से रंगीन होता रहा इन विभिन रंगों में जिस तरह के सब्दों से पन्ना भरा गया वो दोस्ती की दास्तान से ज़्यादा बदले और बदनाम करने की किस्से बया करता है सबसे ज़्यादा इस पूरी कहानी में नितीज कुमार जिनके कंधे पर दस बरसों तक बैठ मंजील की सफर कदम दर कदम बढ़ाने वाली भाजबा चू तक नहीं बोली नितीज के हर अच्छे बुरे खटे मीठे तथा यहां तक की कड़़े लगने वाले सब्दों को भी पूरे आदर सदकार के साथ सुईकार कर दोस्ती की अच्छी मिसाल पेस करते रहे और पीछे पीछे चलते रहे इसके बाद की कहानी ने अचानक मोड लिया जब पात्र बदल गए इससे गुसाए नितीज को साथ छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा उसके बाद तो इन पात्रों के साथ भाजपा ने एक नए अध्याय की शुरुआत कर दी पर नितीज भी कहां हार मानने वाले हैं उन्होंने अपने गढ़ में अपनी पकड़ बनाने के लिए पुराने दोस्तों से हाथ मिला लिया यह बिहार की राजनीत का कटू सत्य था जिसे दो वर्सों तक बिहार की जनता नितीश कुमार और उनके साथियों ने बड़े धैरे से कायम रखा परन्तु भाजपा के रणनिती इस पुराने गठ चोड़ पर हावी रही 2014 के लोकसभा में उसने बूरी तरह से इस नए गठ चोड़ को परास्त कर एक नया अध्याय अगले पन्ने पर लिख डाला भाजपा के बिरूत देश वर की पार्टियों में गठ बंधन के सारे प्रयास बिफल हो गए नितीश और उनको बिहार के सत्ता में बनाये रखने वाले शहयोगियों को भी लोकसभा में जबरदस्त हार का सामना करना पड़ा है एक बड़ी जीत के साथ भाजपा ने नए यूग का शुरुआत किया जिसने देश में नितीश लालू और कॉंग्रेस मुक्त पूर्ण बहुमत वाली भाजपा सरकार को शत्ता में स्थापित कर दिया जीत से लवरेज मोदी शाह की जोड़ी ने अति उत्साह में भारत बिजयरत छोड़ा जो भी सामने आया या तो उसे उनके कुनवे में सामिल होना पड़ा या फिर परास्थ होकर सत्ता से बाहर जाना पड़ा पर 2015 में बिहार आने के बाद इस रत का पूरा किस्सा ही बदल गया और एक नई रोश्नाई से नई इबादत लिखी गई इस कहानी में तो पुराने दोस्त की वो दास्तान थी जिनके बिना बिहार के पन्ने पर सत्ता पाने की कहानी लिखा जाना और संभव जैसा था लालू और नितिस दोनों ने गठ जोड किया और कॉंग्रेस को साथ लेकर नए महागडवंधन की पटकता लिख डाला इसमें लालू ने इतना सब और अच्छा धंग से दाव खेला कि बिरोधी टीम के सारे अस्त सस्त बेसर हो गया और अपराजे मोधी साय की मानी जाने व खुरू हुआ नितिस को लेकर बिहुरशना साह ने इस हार को सबसे उपर के पन्ने पर लिख उसे अंडरलाइन कर दिया हर वक्त वो इस हार को जीत में बदलने की रणनिती बनाते रहे जो अंत्ता कामयाब भी रही कहा जाता है कि राजनीत में कोई भी अस्थाई दोस्त य में सब कुछ ठीक चल रहा था लालू के दोनों बेटों को नितिस चचा के देख रेख में राजनीत के गूर्श शीखने को मिल रहा था साथ ही दोनों को मंटरी मंडल में काफी महत् Kilण मंत्र आले भी मिल गया था इसके साथ छोटे बेटे को तो बोनस में उप मुक्ध मंत लगा था साथ ही देश में अपराजे मोदी की छवी पर भी प्रस्ण खड़े हो गए थे यहां से नया गेम सुरू होता है एक नए सब्द गढ़ने और लिखने की कहानी सुरू होती है शुशील मोदी ने पूरा ग्रंथी लिख डाला और हर पन्ने को मीडिया के सामने रखते चले गए इस खुलासे में लालू परिवार के साथ उपमुखमत्री पत बैठे तेजश्वी मुखे टार्गेट में थे मामला हर रोज नया मोड ले रहा था हर खुलासा चौकाने वाला था और सुनियोजी ढंक से चल रहे इस पूरे कहानी का आखिर योजना बत तरीके से स उसील मोदी ने आगे पन्ने पर जो लिखा वो लालू परिवार के लिए काफी डर आउना था लोग तंत्र में कहा जाता है कि जनता ही असली मालिक है जनादेश ही सब कुछ होता है प्रन्तु यह बात बालू की भीड जैसा भरभरा कर धरासाई हो गया बिहार में साथी जन स्वायत संस्थाओं के लिए प्रयोग किया गया था वो सरकार पर काविज दल नेता के लिए मास्टर की के तरह काम करता है उसके प्रयोग से जब जैसे चाहे कोई भी दरवाजा जो सत्ता तक ले जाए उसे सत्तधारी खोल लेते हैं इस कड़वी सचाई को माने तो समयधा सत्तानिक रूप से स्वतंसर संस्थाओं को सत्ता अपने विरोधियों या सत्ता हासिल करने के लिए इस्तिमाल करती हैं बिहार में भी कहा जाता है कि केंद्र में बैठी भाजपा ने बिहार में सत्ता के लिए इस रास्ते को अक्तियार किया लगातार इस बात पर चैर्चा राजनितिक घरानों में भी आप सुन सकते हैं इन सब के बीच सुसील मोदी के लिखे पन्ने बड़े असरदार निकले जिसने नितीश को मात्र डेर साल के अंदर महा गठबंदन छोड़कर फिर से भाजबा की अगवाई या वाली एंडिये के साथ आने का हेतु दे दिया नितीश को तेजश्वी पर लगे भरस्टाचार के आरोप के रूप में एक मजबूत मुद्दा भी मिल गया था आरोपों को लेकर ये दावा किया गया था कि तेजश्वी जैसे ही उप मुख मंत्री पद से हटेंगे गिरफतार कर जेल भेज दिये जाएंगे पर दो बरस बिद जाने पर भी उन्हें जेल अब तक नहीं भेजा जा सका है हाँ ये जरूर हुआ कि नितीश कुमार का उप मुख मंत्री जरूर बदल गया अब अगला पन्ना जिसके बाद की कहानी और भी ज़्यादा भयानक और डरावनी है उसकी तरफ जाने से पहले नितीश कुमार के उस फैसले पर लिखी दास्तान को पलटना जरूरी है जानकारों का लिखा और कहा माने तो नितीश ने अपने पूरे राजनितिक जीवन की सबसे बड़ी भूल दुबारा एंडिये में जाकर किया इसके साथ कई तर्क भी दिये जाते हैं इन में से कुछ पक्च में तो बिल्कुल बिरोध भी है परन्तु इन सब में जो सबसे ज़्यादा अहम बात है कि नितीश हर दिन अकेले होते जा रहे हैं हाला कि शुशील मोदी जिने कहा जाता है कि नितीश कुमार के सबसे बड़े प्रसंशक और पैरोकार हैं नितीश कुमार में पी-म के सारे गुन उन्हें दिखाई देते हैं जब भाजपा के नेता नितीश कुमार को परिशान करते हैं उन पर फप्तियां करते हैं तो आरे से उसको गुला कर डटवाते हैं पर कुछ दिनों से उनके रंग भी फीके होते दिख रहे हैं नितीश के हर फैसले पर साथ खड़े होने वाले छोटे मोधी दूर दूर नजर आने लगे हैं आपको बता दें कि और कोई नितीश कुमार के साथ हो या नहो पर सबसे जादा चिंता की बात ये है कि उनके दल के लोग नितीश को लेकर चूप और सांथ है नितीस के रौन नौरतनों में शामिल नेता जुबानी जंग से किनारा किये हुए हैं कई प्रवक्ता जो बिरोधियों के नाकोचने चबवाने को मजबूर कर दिये थे गुम्मी साधे हुए हैं एक का दुका बोल भी रहे हैं तो अपने ही दल का समर्थन नहीं मिल रहा है उल्टे सहयोगियों और भाजपा के द्वारा लोजपा के द्वारा उन्हें नसीहत दी जाती है इन सब के साथ नितीश कुमार का बॉडी लेंगोज भी साहब बता रहा है कि वो भीतर ही भीतर काफी परेशान है पटना राजधानी में आई बार को लेकर जिस तरह से नितीश को भाजपा ने कटगरे में खड़ा किया वो पूरी कहानी बया करता है नितीज पर भाजबा के मंत्री विधायक सांसद ही नहीं केंद्रिय मंत्रियों ने भी उंगली उठाई है उसके बाद उनके दल के नेताओं की चुपी उल्टे एकाद नेताओं द्वारा तो नितीज के मंसा पर ही प्रश्न खड़े कर दी गए ऐसी परिस्थिती में नितीज कोई दूसरा होता तो उसके मनोदसा का अंदाजा लगाया जा सकता था प्रन्तु नितीज कुमार का एक हाथ फैसला लेता है तो दूसरे को पता तक नहीं चलता इन सब के बाद जिस तरह का फीड़बेक आ रहा है वो नितीज कुमार को काफी परिशान करने वाला है जिस त चौकाने वाली बात भीतर खाने से आ रही है उसके अनुसार सब योजना बद तरीके से और रणनीती बना कर किया जा रहा है राजनीत पूरी तरह से नितीश कुमार के भी पक्स जा रही है और उन्हें नेस्तना बूत करने की पूरी रणनीती रची जा चुकी है सुत्रो की माने तो इस चक्रभी रचना के पात्रों में तेजश्वी आदो भी सामिल है नितीश कुमार को महा गठवंदर में पुना हुआ वापस लाने वाले वरिष्ट राज़त निताओं के फैसले के वीपरी तेजश्वी का नितीश को बार बार नो इंट्री का बोर्ट का कहना है कि भाज़पा की लिखी पटकता जिस पर सब पात्र अपने अपने हिस्से का रॉल निभा रहे हैं उसके साथ करी जोड़ी जा रही है कि लालू जल्दी जेल से बाहर आने वाले हैं तेजश्वी पर जो मामले हैं वो सबूत के अभाव में खत्म कर दिये लुफ चुनावे नितीश को हराने में भाज़पा के लोग लग गए हैं आपको बता दें कि ये सब बातें बिहार की राजनीत में कौतुहल के साथ चर्चा का विशय बना हुआ हैं इन सब बातों को लेकर बिहार में काफी करीब से जानने वाले लोग और बिहार को पढ़ इसके राजनीत अंतिम कगार पर है भारत लाइब ने तो इन संभावना पर आपको पहले भी खबर दिखाया था बताया था कि तेजश्वी का भाज़पा के प्रतिश सौफ्ट और नितीश कुमार के पीछे हाथ दोकर पढ़ना कुछ तो है जिसकी परदेदारी हैं अंडर अगले पन्ने पर लिखी जाएगी दसहरा पर नितीश कुमार के परम प्रिये साथी सुशिल मोदी का दुर रहना और दुस्मन खेमे वाले कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन ज्या का साथ आना कहीं ऐसा तो नहीं कि जिसका डर्था बेदर्दी वही बात हो ग देखने वाली बात ये होगी कि बिहार किस दिसा में जा रहा है और बिहार की राजनीत किस दिसा में जा रही है अगर सब कुछ जैसा की विशिस्ट और वरिष्ट लोग जो बिहार को नजदीक से जानते हैं सोच रहे हैं कह रहे हैं या भीतर खाने से जो खबरे आ रही हैं अगर वो सही है, तो आने वाले दिनों में बिहार में बड़े राजनितिक उलट पलट देखने को मिल सकते हैं, और यह भी देखने को मिल सकता है कि अब नितीश कुबार, इसके बाद कौनसी ऐसी राजनितिक दाओं या फिर अंदर खाने से निकाल कर ऐसा घोटी फिकेंगे, कि पूरी तरह से उनके विरोधी धरासाई हो जाएंगे क्या एक नए समिकरन की तरफ बिहार बढ़ रहा है महागटबंधन का कोई नया सरूप देखने को मिलेगा या फिर एंडिये के नए दोस्त सामिल होंगे और पुराने दोस्त छटकेंगे इन सब संभावनाओं पर और प्रतिक्रियाओं पर राजनितिक घटना क्रम पर भारत लाइब की नजर है आपकी नजर भारत लाइब पर होनी चाहिए और हमारी नजर बिहार और बिहार के हर राजनितिक दलों पर है नमस्कार पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं तो जॉइन बटन डबा दिए पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद